नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Ashish Kaushik है और मैं as an ayush medical officer government of haryana के लिए काम करता हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उन तीन लक्षणों के बारे में जिसका आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है अगर आप home isolation के अंदर में हैं तो। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा के लिए काम करता हूँ, सरकार हरियाणा सरकार के लिए काम करता हूँ। तो जो मेरे को अभी जो बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है उसमें हम लोग जो home isolation के पेशेंट्स होते हैं उनका हम डेली बेसिस पे उनका जो body temperature होता है उसको नोट करते हैं और उनको कंपाइल करके डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को पहुंचाते हैं। तो हमने उन लोगों को यही बताया है जो भी home isolation में होते हैं कि आपको कम से कम इन दो चीज़ों का तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। लेकिन मैं आपको एक तीसरी चीज़ भी और बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट फेनोमेना है अगर आप अपने घर के अंदर में हैं और अगर इन तीनों ही चीज़ों में कुछ भी गड़बड़ आ जाती तो तुरंत ही आपको अपने नोडल ऑफिसर को, जो कि आपका कॉन्टैक्टिंग पर्सन होता है एक सरकार के द्वारा, आपको उसको इन्फॉर्म करना होता है कि मेरे इन तीनों लक्षणों में कुछ गड़बड़ है तो तुरंत ही मुझे हॉस्पिटल के लिए शिफ्ट किया जाए। तो सबसे पहली चीज़ क्या है दोस्तों, सबसे पहली चीज़ आती है body temperature. अगर आपका body temperature more than 101 degree Fahrenheit है तो आपको तुरंत ही अपने नोडल ऑफिसर को इन्फॉर्म करना है कि आपको तुरंत ही हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए। और body temperature आपको दिन में दो बार जरूर मेजर करना है। देखिए दोस्तों, body temperature लेने का क्या तरीका है, अगर आप अंडर आर्म, अगर आप अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेजर कर रहे हैं तो उसमें आपको प्लस वन फ़ारेनहाइट उसमें ऐड करना है, क्योंकि जो अंडर आर्म का टेम्परेचर होता है वो नॉर्मली माइनस वन होता है नॉर्मल body temperature से। इसलिए मान लीजिए आपका body temperature है 98.5 डिग्री फ़ारेनहाइट अंडर आर्म में, तो आपको जो एक्चुअल जो body temperature होएगा वो 99.5 फ़ारेनहाइट होएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आप अपना body temperature orally मेजर कर रहे हैं तो वो बिल्कुल एक्यूरेट आता है। तो इसलिए मैं आप सबको ये रिकमेंड करूंगा, अगर आप अपना body temperature कभी भी मेजर करें वो हमेशा ओरली मेजर करें। बच्चों के केस में मजबूरी होती है इसलिए हम उनका अंडर आर्म मेजर करते हैं। अब जो दूसरी बात आती है वो है आपका ऑक्सीजन का सैचुरेशन लेवल, मतलब कि सरल भाषा में आपको समझाऊं तो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है। देखिए दोस्तों, ऑक्सीजन की मात्रा नॉर्मली 94 से ऊपर होनी चाहिए। अगर आपकी ऑक्सीजन की मात्रा 94 से ऊपर है तो आप ठीक है। नाइन्टी, 90 से 94 के बीच में अगर आपकी ऑक्सीजन की मात्रा है तो आपको बहुत ही ज़्यादा संभल जाना चाहिए। आपको अपने नोडल ऑफिसर को फ़ोन करना है और उन्हें बताना है कि मेरी ऑक्सीजन का लेवल 94 से नीचे आ गया है, मुझे हॉस्पिटल के लिए शिफ्ट किया जाए। और अगर अनफॉर्चुनेटली वो 90 से नीचे आ जाए तो फिर तो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि वो बहुत ही एक इमरजेंसी कंडीशन होती है। उस कंडीशन में आपको बिना ही पल गवाए हॉस्पिटल के लिए जाना है। अब ऑक्सीजन का लेवल आप कैसे चेक करोगे, उसके लिए pulse oximeter आते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, जब भी आपको अपना ऑक्सीजन का लेवल चेक करना है तो आपको अपनी मिडल फिंगर में अपना pulse oximeter लगाना है, क्योंकि मिडल फिंगर में ही एक्चुअल वैल्यू आती है आपकी ऑक्सीजन की। और ये भी ध्यान रखना है कि आपकी उंगलियों में कोई भी एक्सटर्नल चीज़ नहीं लगी हो, चाहे वो अंगूठियाँ हो चाहे वो नेल पॉलिश हो। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपको अपना pulse oximeter आपकी मिडिल फिंगर में ही लगाना है, क्योंकि उसके अंदर में both ulnar and radial artery supply करती है आपकी मिडिल फिंगर में। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है जब भी आप अपना ऑक्सीजन का लेवल चेक करेंगे pulse oximeter से। Pulse oximeter अगर आप लें तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि वो उसकी वैलिडिटी एक साल तक हो और वो एक अच्छी कंपनी का हो, ताकि उसकी रीडिंग एक्यूरेट आए दोस्तों। और अगर आप जब भी अपना pulse oximeter से अपनी ऑक्सीजन की मात्रा को जांचें तो इस चीज़ का ध्यान जरूर रखें कि आपका हाथ ज़्यादा हिले या डुले नहीं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि pulse oximeter से अपना ऑक्सीजन लेवल कैसे चेक करें और ऑक्सीजन का वो कौन सा लेवल होगा जिसमें आपको अपने नोडल ऑफिसर को इन्फॉर्म करना है हॉस्पिटल में शिफ्ट करने के लिए। अब जो आखिरी चीज़ आती है उसको बोलते हैं respiration rate, जिसका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। Respiration rate आपको दिन में कम से कम दो बार मेजर करना है। अगर आपका respiration rate more than thirty आ जाए तो आपको तुरंत ही अपने नोडल अधिकारी को फ़ोन करके बताना है कि आपको हॉस्पिटल के लिए शिफ्ट किया जाए। अब respiration rate आप कैसे मेजर करोगे? Respiration rate मेजर करने के लिए आपको किसी भी इक्विपमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है, आपको एक घड़ी की जरूरत है। आपको बस ये देखना है कि एक मिनट में आप कि, कि कितनी बार आप सांस अंदर ले रहे हैं और बाहर सांस को छोड़ रहे हैं। अंदर लेना और बाहर छोड़ना ये एक साइकिल होती है। ऐसी ही अंदर लेना बाहर छोड़ने की सोलह साइकिलें होती है एक मिनट के अंदर में। अगर आपकी ये साइकिल बीस से नीचे है तो आप ठीक हैं, अगर ये आपकी साइकिल तीस से ऊपर आ जाती है तो आपके लिए एक अलार्मिंग साइन है, आपको हॉस्पिटल के लिए एडमिट हो जाना पड़ेगा उस कंडीशन में। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप ये तीनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखेंगे। body temperature यानी शरीर का तापमान, दूसरा ऑक्सीजन की लेवल यानी आपके शरीर में कितनी ऑक्सीजन की मात्रा है, तीसरा आपका respiration rate. इन तीनों चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तीनों चीज़ों में गड़बड़ हो जाए तो आपको हॉस्पिटल में एडमिट होना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल साबित होएगी। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको मेरी बताई हुई इन्फॉर्मेशन काफ़ी यूजफुल लगी हो तो कृपया करके अपने दोस्तों को, अपने परिवार वालों को इसको जरूर शेयर कीजिए। और मेरी वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों ये तीनों चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ ज़रूरी है क्योंकि अगर इन तीनों चीज़ों को हमने नज़रअंदाज किया तो डेथ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो मैं आपसे आशा करता हूं कि आप इन तीनों चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे।